सच्च रेकाल जी, मैं हाँ डॉक्टर गगन प्रीत का और मैं एक योग चिकित सखा ते आयुर्वेद अचा रहे हाँ आज जसे तिन खास चीज़ां बारे गालबात करांगे इत तिन चीज़ां दी वर्तों सानों सैंकडे रोगां तो बचा सक दी है ते एं मौसम दे अनुसार भी जरूरी है आओ जान दे हां कि एं तिन खास सीज़ां की हन सब तो पहला तासी रोटी बारे ही गालबात करांगे रोटी साड़ी रोज दे जिन्दगी दा बहुत ही वड़ा हिस्सा है जदो तक असी रोटी नहीं खान दे सानों तसल्ली नहीं हुंदी असी बेशक किन्ना ही कुछ खा लेगी पर आजकर बहुत सारे लोकानों ये दिक्कत आ रही है क्यों नहीं रोटी ठीक तरा नाल पच्च दी ही नहीं रोटी खान दो बद पेट बहुत जादा फुल जानदा है, गैस पन जानदी है, अपारा हुंदा है या फिर पेट खुलके साफ नहीं हुंदा ता असी रोटी नो किस तरा खाना है कि रोटी सानों कोई वी परिशानी ना करे आओ जान दी हाँ इस बारे कुछ कहास करना सब तो पहला तो रोटी दा जड़ा आटा है वोई बहुत ज़रूरी है जे असी हर रोज बासी आटे दी रोटी खामांगे तो सानू रोटी पचन विच दिक्कत हो सकती है ते इस तरांदी रोटी सानू केलेस्ट्रोल, डाइबिटीज या हाई बीपी इस तरांदी अब बहुत सारी दिक्कता पैदा कर सकती है इस ते नालनल पेट देशू तब बहुत ही आम जई गल है ता हमेशा जदो भी रोटी पकाणी है उस तो अद्धा पॉना कंटा पहला ही आटा गुल्लो एनक समा अपनू ज़रूर देना चाहिदा है क्योंकि इस ते नाल आटा चंगी तरा रस जानदा है उस ते विश थोड़ी फर्मेंटेशन हो जानदी है जेस कारके रोटी बहुत ही ज्यादा सोनी बन दी है हुन दूसरी जड़ी गालसी त्यान रखनी है वो ए है कि कदे भी रोटी नू नू नौन स्टिक तवे ते ना बनाओ सबो रोटी बनाओनली हमेशा ही लोहे दा तवा वर्तो जदो भी असी लोहे दे बर्तन अपने पूजन दे विच बर्तने हा ता इना दे बहुत खास बेनेफिट है एकना ए खाने दे पौशक तत्ता नू बरकरार रखता है दूसरा ए है कि एसना सानू लोडीन दा आईरन तत्त मिल जानदा है जसते नाल आम तोरते सानू खून दी कमी जिसनो असी एनीमिया कहा दन दे हा ओ नहीं हुन जहरईली हुन्दी है उसते उपर रोटीनू डारेक्टली सेखना इससे भी तरह फायदयमन नहीं है एसकार के जदों भी तस्ति रोटी पकॉनी है तो रोटीनू नाता बहुत ज्यादा पतला रखो ना ही रोटी बहूत ज्यादा मोटी होनी जाईदी है सबो लोहे दे तवे दे उपर सानू चंगी तरा उसनू पकाणा चाहिदा है पोणे या कपडे दी सहायता दिनाल असी उसनू तवे ते ही फुलाणा है थोड़ा टाइम लगके रोटी पकेगी तरोटी अंदरो कच्ची भी नहीं रहन दी इस तरह सई तरीके नल पकी हुई रोटी जैसी खान दे हां तो पच्चन वीच बहुत हलकी हुँदी है किसे तरह दे पेट रोग नहीं कर दी गैस अफारा ते तिजाब तो सानू बचान दी है ते इस तरह दा पोजन असानी नल जो दो पच जान दा है कोई वे टॉक्सिन साधी बॉड़ी दे वे जमा नहीं हुँदे ता एस सानू जोडां दे दर्द, केलेस्ट्रोल, हाई बीपी वरगियां जड़ियां क्रॉनिक बिमारियां ने उना तो सानू बचा सकते हन अगला पॉइंट एवी जरूरी है कि साधे कुल बहुत तरह दे अनाज मौजूध हन जिवे की कनक, चावल, जौ, जवार, बाजरा, मक्की, होर बहुत सारे मिलिट्स जिवे की कोद्रा, कंगनी, रागी तो सानू मौसम दे अनुसार अलाग अलाग अनाज वर्त के भी रोटी बनाओनी चाहिदी है क्योंकि जे असी इकको तरह दा आटा हर समय खांदे रमांगे खासत और ते तिन्नो टाइम खांगे तो एस दे नालवी साड़ी गट खराब हुंदी है, मेटाबॉलिजम इनना ज्यादा वदिया नहीं रहनदा तो कोशिश करो कि बदल में आट्यां दी वर्तो करो गर्मियां दे विच असी कोद्रे दी वर्तो कर सकदे हा, नालनल जौं ते जवार दा आटावी ले सकदे हा, कणक दा आटावी ले सकदे हा कदी-कदी असी मुंगी दे दाल दा आटावी उस्ते विच इस्तिमाल कार सकदे हां छोल्यां दा आटावी आपां वर्ट सकदे हां सरदियां दे विच असी मक्की, बाजरा, रागी इसना होर आटे जेडे हन इना दी वर्टों करके अपनी रोटी नूँ होर ज्यादा पौश्टिक बढा सकदे हां जे तुसी इना गला दा त्यान रखोगी रोटी बढान दे लई ताथ तुसी बहुत सारे रोगां तो बच सकदे हो होर आसी ऐसे दो फला बारे गाल बात करांगे जेडे की मौसम दे अनुसार हन इना दी वर्टों सानू अगले दो-तिन महीने जरूर करनी चाहिए दी है जिसने ना नसी बहुत सारे पौश्टिक ताथ लै सकदे हां जिवे की पहले फल बारे मैं गाल करूंगी केला केला अपने आप विच बहुत ही ज्यादा पोशन देन वाला फल है एस ते अंदर सानू चंगी मात्रा विच केल्शियम मिल जानदा है फॉसफोरस मेगनीशियम मिल जानदा है तक केला शरीर दी तंदुरुस्ती लैं मजब जे चात केला के Sigards और सी वेट लौस मिल ज़्यादा है ता पहले बिल जानदा है अपनिल जानदा है ओजे तुसी खास तौरते पसांद करदे हो तो उना नू लेना चाहिदा है जिना दा पार बहुत ज्यादा काट है जिडे बहुत कमजोरी ते थकान मसूस करदे हैं क्योंकि ये पच्चन विच थोड़ा पारी हुंदा है ते वेट गेन करण वाला हुंदा है इस कारके बनाना शेक जेडे पारे लोखन उना नू नहीं लेना चाहिदा तासीर विच थंडा होन कारके पित रोगां दे उपर केला बहुत ही वधिया काम करदा है जिवे की जडिया पैना नू ज्यादा ब्लीडिंग हुंदी है या लियोकोरिया दी शिकायत है उना नू केले दा सेवन जरूर करना चाहिदा है जिना नू नकसीर छुड़दी है हत इस नू असी शरद रित्व कहन दे हां सरदी तो पहला वाला जिड़ा मौसम हुंदा है एस ते विच कुदरती तौरते बहुत ही ज्यादा गर्मैश साड़े श्रीर विच निकल दी है जिस कारके सानू ठंडिया चीजा दा सेवन करना चाहिदा है ता इस मौसम विच केला बहुत ही ज्यादा फाइदे मन्द हो सकदा है जिना नू खांसी जु काम बलगम दी शिकायत रेंदी है ओ केले द उपर काला नमक काली मिर्च ते थोड़ा जीरे दा पावडर लगाके केले दा सेवन कर सकदे हन केले दा सेवन सानू कदी वी रात वेले नहीं करना चाहिदा क्योंकि एक ता ये पचन विच पारी हुन्दा है दूसरा ठंडा होन कारके ए रात नू रेशा ते बलगम पैदा कार सकदा है ते पाचन शक्ती नू कमजोर कार सकदा है जे तोहाडे मूँ विच अकसर छाले हो जान्दे हन मूँ पाक जान्दा है तावी सानू केले दी वर्तो करनी चाहिदी है एक काफी फाइदे मन हुन्दा है जिनने विवात रोगी हन जिनना दे जोडा विच दर्द है या फिर कमजोरी थकान है या हाथ पैर कमब दे हन जिनना दी यादास्त कमजोर हो जान्दी है इस सारे रोगां दे विच अपा केले दी वर्तो कर सकदे हैं क्योंकि केला वात शामक है एसे तरह गर्मी दे रोगा थे थोड़ी काले मिर्च लगा के ओसता सेवन कार सकते हो जे तोसी weight gain करना चौन दे हो ता आपा केले दे नाल देसी के ओते शक्रदा इस्तेमाल भी कार सकते हैं एस तरीके भी weight gain विच केला मदद करदा है केला fertility नूँ वदाउन दा है इसकार के जिना दिस परम काउंट का अठन या फिर किसे भी तरह शुक्रानुआ संबंदी कोई समस्या है तो उठे भी केले दी वर्तो हो सकती है आज इसकार कई आजए 自然 वीच देखे तो आमतार आपनी केला बहुत ये असानी नल मिल जांदा है तो मौसं वीच केला चंगा मिलदा है गर्मी केला ठोड़ा ख्राब हो जांदा है खांदा दिल नहीं करदा पर इस मौसं वीच केला काफी वदिया क्वालिटी दो आपनी मि पाला हो जाएगा ता इस दा मतलब केला अंदरो पूरी तरा त्यार है, इस तरा कुदरती तौरते त्यार मिठा केला जड़ा है, ओ ही शरीर ले ज्यादा फायदे मन्द होंदा है। करके अपना बुड़ाप पे तो होन वाली जड़ियां समस्यामा ने उना नो डिले कार सकते हां। काट कैलरीज दिनाल जड़ो आप अपना पेट पार लवांगे ता सानू वेट लॉस विच काफी मदद मिल जान दी है। कि जे असी एक समय दा अनाज छड़ के उसी जगा सेब ले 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 ये। ता सानू किसे तरह दी कमजोरी थकान नहीं हुन दी। सगों साड़ा शड़ीर होर वी ज्यादा ताकतवर एनरजेटिक हो जान दा है। ते साड़ी सकिन वी बहुत ही वदिया साफ ते सोनी हो जान दी है। सेब दे विच चंगी मात्रा विच सानू आयरन मिल जान दा है। इस करके सेब खून दी कमी नू दूर करदा है। ते खून दी शुद्धी भी करदा है। सेब डाइबिटीज दे रोगियां लई दी एक चंगा फल हो सकदा है। क्योंकि सेब दे विच कुदरती शुगर हुन दी है। जेड़ी की साड़े बलड ग्लुकोज नू इकको दम नई वदन दिन दी। ते विच फ्रक्टोस ते पॉलिफिनोल पाया जान दा है। ते नाल बहुत सारा फाइबर हुन दा है। जिस करके सेब खान दे नाल शुगर एकको दम नई वदन दी। जे तोहानों शुगर दी बहुत ही ज्यादा दिक्कत है। उना रोग्या नों हमेशा चिकित्सिक दी सिला लेनी चाही दी है। पर जे तोहाड़ी शुगर कंट्रोल दे विच है। या तुसी प्री डाइबिटिक हो। पर आपके तोहानों शुगर हों दी चांसिस हो सकते हैं। ता सेब एक सेफ फ्रूट है। तुसी सेब दी वर्तों कर सकते हो। एस दा गलाइसिमिक इंडेक्स लो हुंदा है। एक काफी मददगार साबित हो सकता है। तोहानों कमजोरी थकान तो भी बचा सकता है। ये मिठाई दी जगां कुदरती मिठा जेडा है। वो तुसी इंजोई कर सकते हो। जे तोहाडा BP हाई रेंदा है। केलेस्ट्रोल दी दिक्कत है। या फैटी लिवर दी परिशानी है। किसे भी रोग विच तुसी सेब दी वर्तों कर सकते हो। गॉल ब्लेडर स्टोन यानि के पित्ते दी पत्त्री विच वी सेब काफी फायदे मन हुनदा है। कदोहसी फला ते नमक या मसालय लगौन दी गल कर दे हां। यह त्यान डखना है कि जे वात रोगी हो। वात रोगी यानों हमेशा ठंडी चीज खाके तकलीफ हुनदी है। किसे दा गला ख्राब हो जानदा है। किसे दे जोडा विच ज्यादा दर्ध हुनदा है। ता इनना सारी केसे दे विच आपा फला नू थोड़ा बहुत जीरे दा पावडर, काला नमक या काली मिर्च लगा सकदे हां। जे तो हानू कफ लोग हन, रेशा, बलगम या ठंडक दी दिक्कत है। ता वी आपा काली मिर्च या जीरे दा पावडर लगा सकदे हां। पर जे तो हाडे शरीर विच बहुत ज्यादा घर्मी है। पित दोश ज्यादा वध्या रंदा है। ता इस केस विच आपनू फला ते काफी फाइदा ले सकदे हां। मौसम दिया चीजा नू जरूर वर्तना चाहिदा है ताकि असी पूरे साल लई अपनी रोग प्रतिरोधक सम्रथा नू बदा सके। इना गल्ला दे नाल नाल जे तुसी योग कर दे हो ता तुसी अपने शरीर नू होर भी ज्यादा मजबूत पड़ा सकदे हो ते एजिंग दे प्रॉसेस नू स्लो कर सकदे हो योग क्लास जॉइन करन ली तुसी सानू वट्सप कर सकदे हो 82-84-0026 मैं मिलूंगी किसे होर नमी जानकारी देनाल ता तक लई साथ शर्यकाल